नमस्कार दोस्तों मैं राजिस सोगन आप सभी के लिए आज वीडियो लेकर आया हूँ किस तरह से LED वाल के कॉलम बनाई जाते हैं किस तरह से ब्लैंक पैनल डिफाइन किया जाते हैं और अधिक d mantvenant मेंने एक यह वीडियो बनाया है क्योंकर मेरे पिछले कुछ वीडियो में काफी लोगेम किया किस तरह से दिफाइन किया जाता है तो आप सबहर कें लिए मने एक वीडियो यह बनाया है और इस वीडियो मिया वास्क्रीन देखिये मैंने डाइग्राम मनाए है इसमें सेंटर में 24 केवनेट का एक सेंटर में स्क्रीन लगाई है और साइड में कि अपने इसको समझ लेंगे तो आप कितने मी क्या क्या पिसिटी होगी कितने केवनेट तक वह जोड़ सकता है तो एक बेसिक वीडियो है किस तरह से अपन कॉलम समनाएं किस तरह से ब्लैंक पैनल को डिफाइन करना है तो यह आप डिजाइन देखिए तो आप इस तरह से हमने सेंटर में 20 केवनेट लगा है एक दो तीन चार और एक दो तीन चार पांच शै बाई चस्क चार के केवनेट है और अब इसका कनेक्शन कैसे हाँ देना है पावर तो आप लगा दोगी और सिग्नल और सिग्नल किस तरह से देना है सिग्नल के लिए मैं आपको यह आपको इस तरह सी करना है ग्रीन कलर से आपने आप फ़र्ष्ट केविए यहां है तो आप प्रोसेसर केट 6 का जो सिगनल दोगे वह यहां दोगे उपर ले जाओगे फिर इसमेल फिर इसमें दोगे और यह पूरा डाइगराम आप समझ लो इस तरह से सिगनल दे दिया अब इस तरह से सिगनल दे कर तो ब्लांक पैनल जो यह होने चाहिए थे तो software जो आई नुवा कि उपर भी ऐसे बॉक्स दिखाएगा तो इनको करना है अपने को ब्लांक बताना है यह वाले छे केविनेट्स अपने को ब्लैंक शो करना है तो वह सोफ्ट्वेर के जरीए होगा यहां तो अपने केविनेट्स नहीं लगाए लेकिन सोफ्टियर में अपने को बताना है कि यहां जो केविनेट लगते वह यहां नहीं लगे हैं और यहां की खाली है ब्लैंक है तो इसको आप ब्लैंक समझो इस तरीके से आप अगर सोफ्टियर में बताएंगे कि मैंने यह जो ग्रीन वाली तरीके से मैंने सिगनल आज केविनेट में जोड़ा है और यह जो इसका बलूगा जो एल यह भलांग पनल यह बलैंक पनल तो अगर आप इस तरह से कनेक्शन करोगे और सोफ्टियर में समझाएंगे तो आपकी किस तरह से होता है तो नोवाल सिटी में यह वाला कनेक्शन किस तरह से होगा अभी चलिए करते हैं तो इससे बहुत ही आसान हो जाएगा आपका काम और आप कर सकेंगे सबसेटिपंड आज कमे आज में डैकड्रॉप मेपण की अविए फ्रैंस हम आगे हैं नोवाल सिटी साफ्ट्वेर हैं और हम बताएंगे आज की हमारे जो केविनेट्स की सेटिंग्ग ळेंगे हैं किस तरह से है हम इसको समझाएंगे software में किस तरह से define करें ब्लेंग केविनेट्स तो अपन स्टार्टिंग सबसे पहले देखेंगे यहां पर अप यहां चलेंगे तो यहां देखेंगे port me by meine site और सब्षाइन रहें यहां पर यहां देखना है अपने को डल्यच्पी कि किया लिच्पी आपको पता है उसके यहाद में आप सीधा यहाँ आएंगे उपर यहाँ पर अपने कॉलम्स डालने हैं कितने टोटल में दस कॉलम है और रो कितनी अपनी पाच यहां री सेट आउल पर क्लिक कर देंगे फिर हम क्या करेंगे जैसे आपको कि टोटल यहां आगे पचास केविनेट एक दो तीन चार पाच और अब अपने को स्टार्टिंग करनें यहां से क्योंकि सामने से हम जिदर से देखेंगे कि मैंने फोटो में दिखाया था उसमें बाइन तरफ से कनेक्शन आ रहा था क्योंकि हम केविनेट के पीछे खड़े थे लेकिन जब इसको जो समझाएंगे वह हम केविनेट के सामने से समझाएंगे कि किस तरह से हमारा कनेक्शन तो अगर उस जो मेरे डाइग्राम में उसमें सामने खड़े होंगे तो वो द्धाइं तरफ का सिगनल हो जाएगा तो पहला केवनेट इदर आएगा वो दूसरा तीसरा चोथा पांचवा छटा साथ आटवा नवा दसवा दस केवनेट होगे एक कॉलम कंप्लीट हुआ बीच पांच वाली स्क्रीन ये जोगे तो इस गेवनेट हो गया सेंटर वाली स्क्रीन भी अभी आखरी का कॉलम ये तो तीन चार पांच शेसाथ आट आट नो दस यहां तक अपन ने एंड कर दिया है सिगनल अमने इस तरह से दिया था अब शीदे ब्लैंक केवनेट पर चलेंग कि यह वाला यहां पर मुन्हें नहीं लगाये थे तो यहां पर इसको बताना है कि यहां पर खाली जगह ब्लेंक है। अब यह आ रहा है यहां पर आप देखिये, कि क्लिक करते ही इस पे क्लिक करते ही यह आ जाएगा कि यह ब्लैंक है यह यह और 6 के बिनेट्स को ब्लैंक कर देना है फिर आपको क्या करना है अगर आपकी पूरे पैनल और मैं जो सेंटर की स्कीन एक हो गई है तो फिर आप सीधा यह जो सेव बटन है इस पे क्लिक कर देंगे और नोवायल सिटी सॉप्टर को बंद कर देंगे तो आपकी जो एलेडी वाल है विल्कुल अच्छे से जूड़ जाएगी और सारे कॉलम्स एक ही स्कीन पर जूड़ेंगे पुरा डेक्स्टोप ऐसे के ऐसे कॉलम्स और में सेंटर स्कीन पर जूड़के आएगा तो इस तरह से आपने मेरे इस विडियो में आप सम्झ गयोंगे किस तरह से पैनल्स कोलम बनाईजाते हैं इस तरह से लोग मैपिंग करते हैं वेडिंस में इवेंट्स में शादियों में संगीत में तो आप बहुत ही बेसिक और सिंपल मैथड है इस चीज को आप समझ जाएंगे तो आप दीर दीर एक्सपर्ट हो जाएंगे जैसे जैसे आप प्रक्टिकल करोगे लाइब प्रोग्राम में तो दोस्तों मेरे वीडियो आपको कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा है